किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लहसुन की बुआई के समय पर डाले जाने वाले खादों के बारे में। लहसुन की फसल को मुख्य रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और सल्फर, इन चारों पोषक तत्वों की आवश्यकता सबसे अधिक होती है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे और आपको दो कॉम्बिनेशन इस वीडियो के अंदर बताने वाले हैं जो आप लहसुन की बुआई के समय पर डाल सकते हैं। दो कॉम्बिनेशन बताएंगे जिनमें से किसी एक कॉम्बिनेशन का उपयोग आपको बुआई के समय पर करना चाहिए। किसान भाइयों, आप नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और सल्फर की पूर्ति के लिए मार्केट से कई प्रकार के खादों को लाकर अलग-अलग कॉम्बिनेशन बना सकते हैं, लेकिन जो सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन है वो हमने बनाए हैं और उन्हीं के बारे में इस वीडियो में जानकारी आपको देने वाले हैं। आप इस वीडियो को अंत तक देखिए और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए किसान भाइयों, अब बात करते हैं उन कॉम्बिनेशन के बारे में। सबसे पहले पहले कॉम्बिनेशन के बारे में बात करेंगे। पहले कॉम्बिनेशन में आपको यूरिया खाद लेना है 20 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, डीएपी खाद लेना है 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, म्यूरेट ऑफ पोटास खाद लेना है 30 से 40 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से और सल्फर जो 90 परसेंट डब्ल्यू डी जी युक्त आधा है सल्फर, वो आपको 20 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेना चाहिए। यह हो गया पहला कॉम्बिनेशन। अगर आप इस कॉम्बिनेशन का उपयोग करते हैं तो भी आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। बात करते हैं दूसरे कॉम्बिनेशन के बारे में। दूसरे कॉम्बिनेशन में आपको यूरिया खाद 35 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, सिंगल सुपर फास्फेट 150 से 200 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से और म्यूरेट ऑफ पोटास 30 से 40 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेना चाहिए। अब ये जो दो कॉम्बिनेशन हमने आपको बताए हैं, इनमें से किसी एक कॉम्बिनेशन का ही आपको बुआई के समय पर उपयोग करना है। दोनों कॉम्बिनेशन में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और सल्फर, ये चारों पोषक तत्व आ रहे हैं। पहले कॉम्बिनेशन में आपको डीएपी डालना है, दूसरे कॉम्बिनेशन में हमने डीएपी नहीं लिया है। दूसरे कॉम्बिनेशन में हमने लिया है सिंगल सुपर फास्फेट। डीएपी में भी फास्फोरस पाया जाता है और नाइट्रोजन पाई जाती है, तो नाइट्रोजन दूसरे कॉम्बिनेशन में यूरिया के माध्यम से पूर्ति हो जाएगी और सिंगल सुपर फास्फेट के अंदर फास्फोरस, सल्फर और कैल्शियम तीन चीज़ें पाई जाती है। तो मेरे हिसाब से बात करें तो दूसरा जो कॉम्बिनेशन है वो लहसुन के लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट रहेगा। आप इन दोनों में से किसी एक कॉम्बिनेशन का उपयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस वीडियो में हमने बात की लहसुन में डाले जाने वाले खादों के बारे में। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक भी कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। चलिए हम मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान।